Hello friends, welcome to high study. आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर आप लोगों का सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हो, हर एक एग्जाम में आप लोगों को Current Affairs के चार से पाँच क्वेश्चन देखने को मिलने ही वाले हैं। आप लोग भी डिमांड कर रहे थे कि सर Current Affairs की मैराथन करवा दीजिए, तो मैराथन तो मैं आप लोग को चार पाँच दिन बाद कराऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को पिछले नौ महीने का जो टॉपिक वाइज Current Affairs बनता है वो कवर करवा देता हूँ। यह वीडियो आप लोगों का जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में जूनियर कैडर की पोस्ट है उसके लिए भी हेल्पफुल होगा। बाकी जो भी आप लोग एग्जाम देंगे सब में ये आप लोगों की हेल्प करेगा। तो ये पहला टॉपिक हमारा, और पहला टॉपिक जो हम कवर करेंगे ये आप लोगों का appointments 2023। सारे appointments देखेंगे और जितने भी सितंबर तक टिल आज की जो डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर, आज को छोड़ करके कल जितने भी अपॉइंटमेंट है वो सारे सारे कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला जो अपॉइंटमेंट आता है हमारा शशिधर जगदीशन का। ये कौन है इस समय? ये H D F C bank है जो हमारा प्राइवेट बैंक है, तो इसके M D and C E O कौन है? शशिधर जगदीशन। उसके बाद नेक्स्ट आता है एक्टर जो ऋतिक रोशन है, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है किसका? मोबिल का। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, chief Rajnish Kumar appointed chairman of the Mastercard in India. तो मास्टर कार्ड इंडिया के जो चेयरमैन है वो उस, उसमें कौन अपॉइंट हुए हैं? तो ये रजनीश कुमार जी। ये आप लोग इनकी पिक भी देखते चलिएगा। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का Rajesh Nambiar appointed as the NASSCOM chairperson. तो जो नास्कॉम के चेयरपर्सन है वो कौन है? वो राजेश नंबियार है। और Sindhu Gangadharan appointed as the NASSCOM vice chairperson. और वाइस चेयरपर्सन कौन है? ये आप लोगों के सिंधु गंगाधरन है। तो दोनों अपॉइंटमेंट याद रखिए, लेटेस्ट के अपॉइंटमेंट है। उसके बाद नेक्स्ट आता है अनुष्का शर्मा को ब्रांड एम्बेसडर किसका बनाया गया? तो फैशन ब्रांड, ब्रांड है डब्लू रोप्ड, तो इसकी ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? अनुष्का शर्मा। उसके बाद नेक्स्ट आता है moon man of India Mylswamy Annadurai join the board of the S S innovation. ये क्वेश्चन रिपीट है, पूछ सकते हैं आप लोगों से। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट आता है आप लोगों का doctor Vasudha Gupta assume the charge as the principal director general of the Akashvani. तो आकाशवाणी के डायरेक्टर जनरल कौन बनी है? ये बनी है वसुधा गुप्ता। उसके बाद नेक्स्ट आता है R Madhavan nominated as the president of F T I I. जो film television institute of India जो पुणे में लोकेटेड है उसके जो प्रेसिडेंट बने हैं ये कौन बने? आर माधवन बने हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है Anand Mahindra welcome the M S Dhoni is brand ambassador for the Swaraj tractor. तो स्वराज ट्रैक्टर के ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया गया है? तो ये बनाया गया है महेंद्र सिंह धोनी जी को। उसके बाद नेक्स्ट आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है जय वर्मा सिन्हा, बहुत बार पूछी जाएगी आप लोगों से। ये पहली बार हो रहा है रेलवे की हिस्ट्री में कि first women chairperson to head the railway board कौन है? जय वर्मा सिन्हा। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का Geetika Srivastava become the India first women charge, charge d affair in Pakistan. तो ये पहली वुमेन बनी है, बहुत बार रिपीट हो सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है गीतिका श्रीवास्तव। ये का, ये क्या काम करेगी? Srivastava will be the first women to lead the Indian high commission in Pakistan. जो इंडियन के जो हाई कमीशन है उसको लीड करेगी कौन? गीतिका श्रीवास्तव। और ये पहली वुमेन बनी है जो पाकिस्तान में हमारी चार्ज डी, चार्ज डी अफेयर होगी। तो ये थे सितंबर के अपॉइंटमेंट। अब देखेंगे हम लोग अगस्त के अपॉइंटमेंट। तो अगस्त के अपॉइंटमेंट में सबसे पहली जो अपॉइंटमेंट आती है पु-, पुनीत चंदोक की आती है। ये, ये कौन है? ये बने हमारे vice president of Microsoft India and South Asia. तो ये कौन है? पुनीत चंडोक।
उसके बाद नेक्स्ट आता है Sohini Sinha, new special agent in the charge of the FBI field Salt Lake City field office. Most important है ये कि इसमें एक एजेंट बनी है किसका, जो एफबीआई का जो फील्ड सॉल्ट ऑफिस है कहाँ पर, लेक सिटी में, तो उसके जो फील्ड ऑफिस है उसमें बनी है कौन, Sohini Sinha. Infosys sign women's tennis championship Iga Swiatek as a brand ambassador. तो ईगा स्वेतेक को इन्होंने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है और मैन में इन्होंने किससे बनाया, राफेल नडाल को, फॉर थ्री इयर्स। किसने, इन्फोसिस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है Sachin Tendulkar to be the election commission national icon. तो नेशनल आइकन कौन होने वाले हैं, तो ये हमारे सचिन तेंदुलकर जी होंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का justice Prakash Srivastava appointed as the NGT chairperson. तो एनजीटी कब बनती है, 2010 में ये बॉडी बनती है जो इन्वायरमेंट को प्रोटेक्शन करने का काम करती है। तो इसके इस समय जो चेयरपर्सन बने हैं ये कौन है, जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। उसके बाद नेक्स्ट आता है नीलकंठ मिश्रा, तो appointed the part time chairman of the UIDAI. तो unique identification development authority of India जो आधार कार्ड वाली बॉडी है उसको ध्यान रखती है, नज़र रखती है उस पर, तो उसके जो अपॉइंटमेंट का पार्ट टाइम अपॉइंटमेंट हुआ नील नीलकंठ मिश्रा जी का हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट आता है बीपीसीएल के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो कौन बने, क्रिकेटर राहुल द्रविड़ जी बने हैं। नेक्स्ट आता है आप लोगों का परमिंदर चोपड़ा, तो जो Parminder Chopra appointed as the CMD of the power finance corporation. तो ये फीमेल है इसलिए अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट हो जाती है। राजीव गाबा कैबिनेट सेक्रेटरी, इनको वन ईयर का एक्सटेंशन मिला है, किसको, राजीव गाबी का, राजीव गाबा को, और ये कौन है, कैबिनेट सेक्रेटरी है। फिर नेक्स्ट आता है आप लोग का जो टेस्ला जो है हमारी, तो Vaibhav Taneja Tesla new C F O, तो टेस्ला के सी एफ ओ कौन बने, वैभव तनेजा। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का जस्टिस सुभाष तलपात्रा, तो new chief justice of the Orissa high court. तो उड़ीसा हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है, सुभाष तालापात्रा। उसके बाद संजय कुमार अग्रवाल, एस के अग्रवाल बोल सकते हैं, तो सी बी आई सी के चेयरमैन कौन है, सुभाष कुमार अग्रवाल। उसके बाद हम लोग देखेंगे appointments ऑफ द जुलाई 2023, तो इसमें देखते हैं एक एक करके। सबसे पहले आता है Brajendra Navneet as ambassador of India to the World Trade Organization. तो डब्ल्यू टी ओ में हमारे जो ब्रांड एम्बेसडर हैं, जो हमारे एम्बेसडर हैं इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, वो तो कौन है, ब्रजेंद्र नवनीत है। और ये जो डब्ल्यू टी ओ है इससे पहले एक बॉडी हुआ करती थी GATT, general agreement trade on tariff, जो 1948 में बनती है, उसको बाद में चेंज करके 1 जनवरी 1995 को वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन फाउंड किया जाता है, याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है। उसके बाद नेक्स्ट आता है BCCI has appointed the Ajit Agarkar the chairman of the senior men's cricketer selection committee. तो कौन बने ये, अजीत अगरकर। उसके बाद नेक्स्ट आता है तुषार मेहता, ये हमारे कौन है इस समय, solicitor general of India Tushar Mehta. The Reserve Bank of India P Vasudevan as the executive director. तो पी वासुदेवन कौन है इस समय, आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। उसके बाद नेक्स्ट आता है K Raja Raman new chairperson of the International Financial Service Centre Authority I F S A. तो इसके चेयरपर्सन को मैं के राजा रमन है, मोस्ट इंपोर्टेंट पूछ सकते हैं आप लोगों से ये अपॉइंटमेंट। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का तेलंगाना के जो चीफ जस्टिस है उज्जवल भुयान एंड केरला के जो चीफ जस्टिस थे Venkat Venkat Narayan Narayana Bhatti have been appointed as the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो ये ये कहाँ पर चले गए, सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है Manoj Yadav new director general of the RPF. तो आरपीएफ के न्यू डायरेक्टर जनरल कौन बने, ये बने आप लोग के मनोज यादव।
उसके बाद नेक्स्ट आता है राकेश पाल, ये डायरेक्टर जनरल किसके? इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल जनरल कौन बने हैं? Rakesh Pal. T T V Narendran has been reappointed as the CEO and the managing director of the Tata Steel for five years कौन? टी वी नरेंद्रन। उसके बाद नेक्स्ट आता है Supreme Court extended the term of the Rahul Naveen as a director of the directorate of the enforcement directorate. तो जो हमारे ईडी है उनका जो टेन्योर है बढ़ा दिया गया है, किसका? राहुल नवीन का, और ये किसमें? ईडी में। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का आईपीसीसी, मोस्ट इंपॉर्टेंट इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को सबसे पहले याद रखनी है, intergovernmental panel on the climate change, ये रिपीट होती है आप लोगों की इसकी फुल फॉर्म। इसमें क्या हुआ, जो हमारे जेम्स फर्गुसन है, Jim Saikia of the United Kingdom, ये यूके के हैं, was the elected as the new chair of the intergovernmental, तो इसको चेयर करेंगे जेम्स फर्गुसन जी। उसके बाद नेक्स्ट आता है, अब अब हम देखेंगे जून के appointments. तो जून में सबसे पहले अपॉइंटमेंट आती है रवि सिन्हा की, ये हमारी जो रो है उसके चीफ बने हैं कि कौन? रवि सिन्हा। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का Janardan Prasad has been appointed as the new director general of the geographical survey. तो ज्योग्राफिकल और सर्वे ऑफ इंडिया के कौन बने? Janardan Prasad. P K Srivastava, Praveen Srivastava appointed as the CVC. तो सीवीसी कौन हमारा? प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, पी के श्रीवास्तव। स्वामीनाथन जानकी रमन कौन बने? तो डेप्यूटी गवर्नर बने किसके? आरबीआई के। उसके बाद नेक्स्ट आता है Hasmukh Adhia, chairman of the GIFT City. जो गिफ्ट सिटी गुजरात में उसके चेयरमैन कौन बने? हसमुख अधिया। उसके बाद नेक्स्ट आता है one ninety third UN member जो स्टेट है ट्राइनेड एंड टोबैगो कंट्री के है कि डेनिस फ्रांसिस। ये जो डेनिस फ्रांसिस है ये कौन बने? प्रेसिडेंट बने किसके? Seventy eight session of the United Nation General Assembly. तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का सितंबर माह में हर साल एक सेशन होता है, तो ये सेवेंटी एट सेशन था इस समय दो हज़ार तेईस वाला। तो इसके जो प्रेसिडेंट बने वो बने आप लोग के डेनिस फ्रांसिस। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का Celeste Saulo of the Argentina has been appointed as the first female secretary general of the World Meteorological Organization. जरूर पूछा जाएगा, सेलेस्टो सावलो डब्ल्यू एम ओ की पहली सेक्रेटरी जनरल बनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहली फीमेल है जो इस पोस्ट पर अपॉइंट हुई है। उसके बाद नेक्स्ट आता है Nusrat Chaudhry become the first female Muslim federal जज in the United State. Most important है Nusrat Chaudhry. Nusrat Chaudhry proudly represent her Bangladeshi and American heritage. उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोग का Tayyip Erdogan was renamed as the president of Turkey. तो टर्की के फिर से प्रेसिडेंट कौन बन गए? तो तैयब अर्दोगन। उसके बाद appointments देखते हैं मई के। तो मई में ये तो आप लोग के दो जस्ट, एक तो justice Prashant Kumar Mishra and justice K V Viswanathan, तो ये कहाँ चले गए? ये सुप्रीम कोर्ट के जज बन गए हैं। The government has appointed the Ravneet Kaur as the chairperson of the CCI. तो रवनीत कौर क्या बनी है? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की चेयरपर्सन कौन बनी है? Ravneet Kaur, most important. उसके बाद नेक्स्ट आता है Praveen Parveen Sood, director of the CBI. तो सीबीआई के डायरेक्टर कौन बने? प्रवीण सूद। सीबीआई कब बनता है? तो 1963 में के संथानम कमेटी के रिकमेंडेशन पर बनता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है Rajiv Dhar, MD and CEO of the National Investment Infrastructure Fund Limited. तो कौन बने ये? राजीव धर। उसके बाद नेक्स्ट आता है अजय बांगा। तो अजय बांगा जो है has been selected as the fourteen president of World Bank. कौन? अजय बांगा।
Ajit Kumar Mohanty is the new chairman of the Bhabha Atomic Research Centre. BARC के चेयरमैन कौन है इस समय? Ajit Kumar Mohanty. P K Srivastava new CVC है। उसके बाद नेक्स्ट आता है बोला तिनुबू। तो Bola Tinubu was sworn as the president of the Nigeria. तो नाइजीरिया के प्रेसिडेंट कौन है? बोला तिनुबू, मोस्ट इंपोर्टेंट पूछ सकते हैं। appointments ऑफ अप्रैल 2023 के देखते हैं। तो Siddharth Mohanty, Siddharth Mohanty is the chairperson of the life insurance L I C के चेयरपर्सन कौन है? सिद्धार्थ मोहंती। एल आई सी कब बनता है? 1956 में बनता है एल आई सी। उसके बाद नेक्स्ट आता है आप लोगों का Anant Maheshwari, the president of the Microsoft India has been appointed as the chairperson of the NASSCOM. तो नास्कॉम के चेयरपर्सन कौन बने? अजीत अजंत Maheshwari, Anant Maheshwari. Shantanu Roy is the new C M D of the B E M L. तो बी ई एम एल के सी एम डी कौन बने? Shantanu Roy. Arun Sinha is the new chairman of the National Technical Research Organisation. तो एन टी आर ओ के नए चेयरमैन कौन बने? तो ये बने Arun Sinha, National Testing Technical Research Organisation. अब हम लोग देखेंगे मार्च के करंट अफेयर। सबसे पहला अपॉइंटमेंट आता है शक्तिकांत दास का, the governor of R B I has been named as the governor of the year. तो इनको क्या नॉमिनेट किया है? Governor of the year for 2023 के लिए by Central Banking and International Economic Research Journal. तो जर्नल के अकॉर्डिंग इनको क्या किया गया है? रिनेम किया गया governor of the year for 2023। Ramchandra Paudel president of Nepal, most important है, नई अपॉइंटमेंट है कि नेपाल के प्रेसिडेंट कौन है इस समय, तो यह है आप लोग के रामचंद्र पाउडेल। पहले कौन हुआ करते थे? विद्यादेवी भंडारी जी। Ram Syed Prasad Yadav, Ram Saiya Prasad Yadav become the Nepal third vice president. तो वाइस प्रेसिडेंट कौन है? राम सैया प्रसाद यादव। नेक्स्ट आता है आप लोगों का the Indian governmental has appointed the Deepak Mohanty. तो दीपक मोहंती को क्या अपॉइंट किया गया? तो ये चेयरमैन बने किसके? पीपीआरडीए के, Pension Fund Regulatory Development Authority के चेयरमैन कौन बने? Deepak Mohanty. Lalit Kumar Gupta chairman and MD किसके बने? कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन बने हैं? ललित कुमार गुप्ता। उसके बाद नेक्स्ट आता है S S Dubey as appointed the new C G A. तो कौन है? S S Dubey. उसके बाद नेक्स्ट आता है Manish Desai take the charge of the P I B, जो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो है, तो इसका जो चार्ज किसके, इसके हेड कौन बने? Manish Desai. Appointments of the February के appointments देख लेते हैं। बी वी आर सुब्रमण्यम क्या है इस समय? सीईओ ऑफ नीति आयोग। नीति आयोग कब बन, कब बनता है? 2015 में बनता है। इससे पहले क्या हुआ करता था? प्लानिंग कमीशन होता है, और इसके हमेशा चेयरमैन होंगे कौन? एक्स ऑफिशियो, और वो कौन है? हमारे प्राइम मिनिस्टर जी। और जो वाइस चेयरमैन होंगे वो कौन है? सुमन बेरी जी। तो वाइस चेयरमैन भी याद रखने हैं और सीईओ भी याद रखने हैं। तीनों चारों पोस्ट आप लोगों से पूछी जाती है। क्रिस किपकिंस, ये जो क्रिस किप्स क्रिस किपकिंस है वो न्यूजीलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर होंगे। जो जकिंडा आर्डन थी उस समय ये फीमेल थी, उसको रिप्लेस करेंगे कौन? Chris Hipkins, Chris Hipkins.
यूनिसेफ इंडिया में जो आयुष्मान खुराना है ये नॉमिनेट हुए national ambassador for the child right, Ayushmann Khurrana. President Draupadi Murmu has new governor of the बारह स्टेट। तो बारह स्टेट के नए गवर्नर बनाए गए थे और एक यूटी के एक एक करके देख लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश के कौन बने थे? तो जनरल केवल्या त्रिविक्रम परानिक। और गवर्नर ऑफ सिक्किम कौन है? Lakshman Prasad Acharya. Governor of Jharkhand कौन बने थे? तो राधाकृष्णन बने थे। Governor of Himachal Pradesh Shiv Pratap Shukla. Governor of Assam Gulabchand Kataria. Governor of Andhra Pradesh Abdul Nazeer. और गवर्नर ऑफ द छत्तीसगढ़ तो ये बने थे Biswabhusan Harichandan. Governor of Manipur Anusuiya Uikey. Governor of Nagaland La Ganesan. और governor of Meghalaya Phagu Chauhan. Governor of Bihar तो Rajendra Vishwanath Arlekar. Governor of Ladakh B D Mishra और गवर्नर ऑफ महाराष्ट्र रमेश व्यास। तो ये गवर्नर चेंज हुए थे, ये आप लोगों को याद रखने हैं क्योंकि जो न्यूज़ में आते हैं वही आप लोगों से पूछे जाते हैं, बाकी आप लोगों को याद नहीं रखने होते हैं। अब appointments 2023 के देख लेते हैं जनवरी के। तो जनवरी में सबसे पहली जो अपॉइंटमेंट थी, India Pranesh become the youngest grand master at the six सोलह साल में सबसे यंगेस्ट ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? Pranesh M. Folk singer Maithili Thakur was appointed as the state icon for the Bihar election commission. तो कौन है? मैथिल ठाकुर। विक्रम देवदत्त, तो Vikram Devdutt was appointed as the next director general of director general civil director general of civil aviation Vikram Dev Dutt. उसके बाद आता है Praveen Kumar Sharma has been selected for the appointment director in the national health authority. तो जो एन एच ए आप लोगों का आयुष्मान अथॉरिटी, जो आयुष्मान भारत है, उसके हेड कौन बने? Praveen Sharma. Praveen Sharma most important appointment. उसके बाद नेक्स्ट आता है doctor Rajiv Singh Raghuvanshi as the new drug controller general of India. कौन है? डॉक्टर राजीव सिंह रघुवंशी। तो ये सारे appointments थे, सितंबर तक हम लोग कवर कर चुके हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट appointments थे सारे कवर हो चुके हैं। और अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, बाकी अगर आप लोगों को कोई सजेशन है वो भी दे सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम इंडेक्स एंड रैंकिंग वाला कर लेंगे, तो इसी तरीके से सात आठ टॉपिक बनते हैं, नेक्स्ट सात आठ वीडियो में हम कवर कर लेंगे, फिर लास्ट में रैपअप करके एक मैराथन आप लोगों को दे दूंगा, तो जिनका भी एग्जाम होगा। बाकी अगर आप लोग को पीडीएफ चाहिए इस वीडियो का, पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप में, at the rate high study under slash ये स्टडी करके सर्च करिएगा। ये लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, वहाँ से जाकर के टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए और वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। Thanks for watching, video देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.